नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका the news launcher के इस यूट्यूब मंच पर। इंडिया गठबंधन जहां एक तरफ नरेंद्र मोदी, भारतीय जनता पार्टी, आरएसएस, इन तीनों को एक साथ बड़ी चुनौती देने की तैयारी कर रहा है, वहीं इंडिया गठबंधन के अंदर संयोजक कौन हो और nitish kumar संयोजक हो या संयोजक ना हो, nitish kumar इंडिया गठबंधन के चेहरा बने, पीएम फेस बने या ना बने, इस पर जब सवाल गहरा होता जा रहा है, सवालों को सुलझाने की जितनी कोशिशें हो रही है, बताया जा रहा है कि कई जगह से इस पर रिजर्वेशन सामने आ रहा है, कई जगह से आपत्तियां आ रही है और इन आपत्तियों के बीच जो सबसे बड़ा नाम सामने आ रहा है वो mamata banerjee का नाम है। तृणमूल कांग्रेस की मुखिया, पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री mamata banerjee का नाम। लेकिन mamata banerjee और nitish kumar में आखिर दिक्कतें क्या है, अविश्वास का संकट कहां से पैदा हुआ, यह सवाल मौजूदा दौर में कई लोगों के जेहन में तैर रहा है। अविश्वास का संकट तब दोनों के बीच में पैदा नहीं हुआ है जब दोनों इंडिया अलायंस में है। अविश्वास का संकट पैदा करने में कांग्रेस पार्टी ने अपनी भूमिका निभाई हो, यह पक्के तौर पर नहीं कहा जा सकता। और दोनों के बीच अविश्वास और विश्वास के बीच में झूल रहा इंडिया गठबंधन जब एक ऐसे दौर में पहुंच रहा है जब लोकसभा चुनाव एकदम सर पर खड़ा है, तो उस दौर में nitish kumar भी कोलकाता पहुंच रहे हैं। इसी 17 जनवरी को nitish kumar कोलकाता जा रहे हैं, mamata banerjee की धुर विरोधी, लेकिन इंडिया गठबंधन में mamata banerjee के साथ खड़ी हुई और पश्चिम बंगाल में mamata banerjee के साथ इस प्रकार चुनावी दो दो हाथ करने के लिए तैयार, जिसमें भारतीय जनता पार्टी को तीसरे स्थान से ऊपर आने का मौका ना मिले, उस सीपीएम के कार्यक्रम में जा रहे हैं। ज्योति बसु इस देश के सबसे सर्वाधिक लोकप्रिय मुख्यमंत्रियों की सूची में शुमार किए जाने वाले, ऑल टाइम फेवरेट नेताओं की कतार में माने जाने वाले ज्योति बसु उनकी पुण्यतिथि पर जा रहे हैं। साढ़े तेईस साल ज्योति बसु पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री रहे। लैंड रिफॉर्म से लेकर तमाम तरह के बड़े काम ज्योति बसु ने कहे किए। प्रधानमंत्री पद पर वो लगभग प्रधानमंत्री बन ही चुके थे, लेकिन उनकी पार्टी की पोलित ब्यूरो ने कई सारी आपत्तियां उठा दी कि उस सरकार का हिस्सा हम नहीं हो सकते जिस सरकार की आर्थिक नीतियों को डिक्टेट करने की स्थिति में वो ना हो। नतीजा ज्योति बाबू प्रधानमंत्री नहीं बन पाए। उनके कार्यक्रम में, उनकी पुण्यतिथि के कार्यक्रम में nitish kumar कोलकाता पहुंच रहे हैं, ध्यान रखिए। और जब nitish kumar ने कोलकाता पहुंचने का फैसला किया तो कई लोगों के मन में सवाल तैरने शुरू हो गए कि आखिर mamata banerjee और nitish kumar के बीच में जिस प्रकार से एक स्वस्थ प्रतियोगिता की बात कुछ लोग कर रहे हैं, कुछ लोग इस मामले को एक अलग नजरिए से देख रहे हैं कि इन दोनों की वजह से ही इंडिया गठबंधन के तमाम मसले उलझे हुए हैं। मसलन एक तरफ नेत-, भावी नेतृत्व का मसला, संयोजक का मसला और तीसरी तरफ जाति जनगणना का भी मसला ऐसा है जिसमें दोनों के मत अलग-अलग हैं। लेकिन मामला इतने तक का ही नहीं है। nitish kumar और mamata banerjee के बीच में एक अविश्वास की खाई जिसकी कई लोग चर्चा करते हैं, उसकी शुरुआत इंडिया गठबंधन बनने से दरअसल नहीं हुई है। उसकी शुरुआत दरअसल हुई थी 26 साल पहले। जी हां, mamata banerjee ने तृणमूल कांग्रेस बनाई। किन परिस्थितियों में बनाई? उन्नीस सौ सत्तानवे में कांग्रेस के अध्यक्ष सीताराम केसरी ने कलकत्ता में कांग्रेस का महाअधिवेशन बुलाया और उस अधिवेशन के दरमियान mamata banerjee की जिद थी कि पश्चिम बंगाल कांग्रेस के अध्यक्ष सोमेन मित्रा हटाए जाएं। सीताराम केसरी सोमेन मित्रा के साथ खड़े थे और कांग्रेस के अधिवेशन के महाअधिवेशन के पैरेलल mamata banerjee ने उसके समानांतर अपना प्रोग्राम किया और भारी भीड़ उनके कार्यक्रम में जुटी। mamata banerjee ने उसे तृणमूल कांग्रेस का नाम दिया और तृणमूल कांग्रेस जब जनवरी अट्ठानवे में अपनी शक्ल में आई तो तृणमूल कांग्रेस का पहला ठिकाना कौन बना और क्या बना? तो पहला ठिकाना तृणमूल कांग्रेस का बना एनडीए। तब एनडीए नाम नहीं था, भाजपा प्लस सहयोगी दल का जिक्र होता था और उस भाजपा प्लस सहयोगी दल के सबसे बड़े झंडा बरदार जो बाद में एनडीए के कन्वीनर बनाए गए, जॉर्ज फर्नांडिस का आवास बना। जॉर्ज फर्नांडिस mamata banerjee को एनडीए में लेकर आए। mamata banerjee एनडीए में पहुंची। दो महीने बाद अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार बनी। अटल बिहारी वाजपेयी प्रधानमंत्री बनाए गए और उनके प्रधानमंत्रित्व काल में यूं कहें कि सरकार के शपथ ग्रहण के वक्त भी, यानी 18-19 मार्च उन्नीस सौ अट्ठानवे को जब मंत्रिमंडल गठन की तैयारियां चल रही थी, एक तरफ वित्त मंत्री की लड़ाई थी। अटल बिहारी वाजपेयी चाहते थे कि चुनाव हारने के बावजूद, राजस्थान में अपनी सीट गंवाने के बावजूद जसवंत सिंह को मंत्रिमंडल का हिस्सा बनाया जाए, वित्त मंत्री बनाया जाए, लेकिन संघ ऐसा नहीं चाहता था। नतीजतन जसवंत सिंह का नाम पहले लिस्ट से ड्रॉप कर दिया गया। वो बाद में आए भी तो विदेश मंत्री बनकर आए। और दूसरा मामला रेल मंत्रालय का चल रहा था और रेल मंत्रालय का मामला कितना गहरा था ये बताने के पहले पहले आप ये क्लिप देखिए।
ममता जी ने कि हम अगर बनाते हैं तो हम रेल लेंगे, रेल। और वो बोला कि हम, नीतीश जी और जॉर्ज साहब बोले कि हम रेल नहीं, नीतीश बोले कि हम नहीं छोड़ेंगे रेल। तब पंचायती करने चले गए जॉर्ज साहब की भाई सरकार टूट जाएगी, नीतीश मान जाओ। तो नीतीश जी ने जॉर्ज साहब को कहा कि खबरदार, फिर बिहार से लड़ना नहीं है क्या आपको?
तो देखा आपने, रेल मंत्रालय का विवाद कितना बड़ा था, ये उस घटना के तेरह महीने बाद जब अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार एक वोट से गिरी थी जिस विश्वास मत पर, उस विश्वास मत पर बोलते हुए लालू यादव ने सबके सामने उस वक्त के चर्चित विवाद को ला दिया था। रामविलास पासवान संयुक्त मोर्चा सरकार में यानी छियानवे से अट्ठानवे के बीच देवेगौड़ा और गुजराल सरकारों में रेल मंत्री थे और रेल मंत्रालय पूर्वी भारत के इलाकों के लिए हमेशा से एक ग्लैमर वाला पद माना जाता रहा, चाहे कमलापति त्रिपाठी रहे हो, चाहे ललित नारायण मिश्रा रहे हो, चाहे जॉर्ज फर्नांडिस रहे हो, चाहे रामविलास पासवान रहे या बाद के दौर में nitish kumar, लालू यादव या mamata banerjee रहे। रेल मंत्रालय हमेशा से एक ग्लैमर वाला पद इसलिए माना जाता रहा क्योंकि रेलवे मध्य वर्ग से लेकर गरीबों की सवारी हुआ करती थी। आम लोगों का रेलवे से सीधा जुड़ाव था। रेलवे का किराया, रेलवे की सुविधाएं वोट बटोरने का, अपनी छवि निखारने का एक माध्यम बनी हुई थी। और रामविलास पासवान ने रेल मंत्रालय के सहारे बिहार में अपने लिए एक ऐसी छवि का निर्माण किया जिसके बाद रामविलास पासवान एक बड़े नेता के तौर पर उभरते हुए दिखे। nitish kumar की दावेदारी थी, उनकी दावेदारी पटना के तख्त पर थी। अविभाजित बिहार जो आज झारखंड और बिहार का इलाका है उसके मुख्यमंत्री पद पर थी। तो mamata banerjee की नजर भी पश्चिम बंगाल के राइटर्स बिल्डिंग पर थी। राइटर्स बिल्डिंग यानी राज्य सरकार का वो सचिवालय जहां से ज्योति बासु शासन कर रहे थे। दोनों की इस टसल के बीच में अटल बिहारी वाजपेयी और लाल कृष्ण आडवाणी ने पलड़ा nitish kumar के पक्ष में झुकाया। nitish kumar रेल मंत्री बन गए और जब nitish kumar रेल मंत्री बन गए तो टीएमसी ने, तृणमूल कांग्रेस जिसके आठ एमपी पश्चिम बंगाल से जीत के आए थे, उसने फैसला किया कि वो वाजपेयी मंत्रिमंडल का हिस्सा नहीं होगी। सरकार को समर्थन देती रही रहेगी लेकिन मंत्रिमंडल का हिस्सा नहीं होगी। mamata banerjee मंत्री नहीं बनी। mamata banerjee मंत्री नहीं बनी, टीएमसी का भी कोई मंत्री नहीं बना। रेल मंत्रालय nitish kumar के हिस्से आया और जब nitish kumar के हिस्से रेल मंत्रालय आया तो लालू यादव के पैरेलल बिहार में एक पिछड़े वर्ग का नेतृत्व आकार लेता हुआ बहुत मजबूती से एक बड़ी छवि का निर्माण करता हुआ दिखा, जो उसके बाद एक ऐसी सत्ता 2005 आते आते बिहार में बनी जो 2000 में बनते बनते असफल जरूर हो गई थी, लेकिन 2005 में जो एक ऐसी सत्ता कायम हुई जो ना आज तक भारतीय जनता पार्टी हिला पाई, ना आज तक आरजेडी हिला पाई। बल्कि हकीकत यह है कि बिहार की परिस्थितियों में दोनों को ही nitish kumar की जरूरत है और आज वही nitish kumar इंडिया अलायंस में है। अब आते हैं mamata banerjee पर। mamata banerjee को रेल मंत्रालय कब मिला? mamata banerjee को रेल मंत्रालय मिला 1999 में करगिल युद्ध के तुरंत बाद या शायद उसी दौर में जब गईसाल रेल दुर्घटना के बाद उस घटना की नैतिक ज़िम्मेदारी लेते हुए nitish kumar ने रेल मंत्री पद से इस्तीफा दे दिया। अतिरिक्त प्रभार के तौर पर पेट्रोलियम मंत्री राम नाइक को रेल मंत्री बना दिया गया। उसके बाद निन्यानवे के लोकसभा चुनाव के नतीजे आए और उस चुनावी नतीजों के बाद mamata banerjee अटल बिहारी वाजपेयी से अपनी मांग मनवाने में सफल रही, वो रेल मंत्री बनी। वहीं nitish kumar को पहले भूतल परिवहन, फिर बिहार का सात दिनों का मुख्यमंत्री पद और फिर कृषि मंत्रालय मिला। लेकिन 2001 आते आते डेढ़ साल बीतते बीतते दो रेल बजट पेश करते करते mamata banerjee को एहसास हो गया कि पश्चिम बंगाल के वोटरों के बीच 30 फीसदी से ज्यादा वोट मुसलमानों के हैं, अल्पसंख्यकों के हैं और भारतीय जनता पार्टी के साथ विधानसभा चुनाव लड़कर कभी भी पश्चिम बंगाल में ज्योति बासु की सरकार को हटाया नहीं जा सकता। लिहाजा mamata banerjee ने एक यूनिक नारा दिया बंगाल में, महाजोट, यानी ज्योति बासु की सीपीएम सरकार को, वाम मोर्चे की सरकार को हराने के लिए महाजोट का नारा दिया कि कांग्रेस, भाजपा और टीएमसी तीनों एक जगह इकट्ठे हो जाएँ। और महाजोट का नारा आप जानते हैं कि कांग्रेस और भाजपा कभी इकट्ठे हो नहीं सकते थे, वो हुआ भी नहीं। mamata banerjee ने तो यहां तक कहा था कि ममता महाजोट यदि इकट्ठा हो जाए तो महाजोट के मुख्यमंत्री एबीए गनी खां चौधरी कांग्रेस के नेता बनाए जाने चाहिए। बरकत दा, एबीए गनी खां चौधरी को बरकत दा कहते थे, वो भी रेल मंत्री रहे थे, उनकी भी अपने इलाके में बहुत लोकप्रियता थी, वो चुनाव नहीं हारते थे। लेकिन वो महाजोट का प्रयोग विफल रहा और जिन नेता जॉर्ज फर्नांडिस ने और जिन जॉर्ज फर्नांडिस ने mamata banerjee को भाजपा के साथ जोड़ने में बड़ी भूमिका निभाई थी, उनके ऊपर जिस प्रकार से तहलका स्टिंग उनकी पार्टी पर भारी पड़ा, उसके बाद mamata banerjee ने उसी का बहाना लेकर भारतीय जनता पार्टी से विधानसभा चुनाव के ठीक पहले अपना नाता तोड़ लिया। वो अलग चुनाव लड़ने चली गई, कामयाबी नहीं मिली। फिर भारतीय जनता पार्टी के साथ वापसी की कोशिशें की, 2004 के आसपास वापसी भी की, कामयाबी नहीं मिली। और इस दरमियान mamata banerjee ने केंद्रीय मंत्रिमंडल से जो राइटर्स बिल्डिंग की चाहत में केंद्रीय मंत्रिमंडल और भाजपा का साथ छोड़ा, अटल बिहारी वाजपेयी ने वापस रेल मंत्रालय nitish kumar को सौंप दिया। तो आप सोच सकते हैं कि रेल मंत्रालय की लड़ाई, जहाँ एक तरफ nitish kumar रेल मंत्रालय के बरास्ते पटना सचिवालय पहुँचना चाहते थे, वहाँ उसी रेल मंत्रालय के बरास्ते mamata banerjee राइटर्स बिल्डिंग पर काबिज होना चाहती थी। आगे पीछे पांच छह साल आगे पीछे दोनों कामयाब हो गए। 2005 में nitish kumar पटना के तख्त पर और 2011 में कांग्रेस के साथ जाकर एक बार फिर रेल मंत्री बनकर और फिर रेल मंत्रालय के साथ साथ रेल मंत्रालय के बाद 2011 में बंगाल में 34 साल पुराने वाम मोर्चा की सरकार को उखाड़ फेंकने में mamata banerjee ने जो कामयाबी हासिल की, उसकी दूसरी मिसाल उतनी बड़ी लोकतांत्रिक क्रांति आजाद भारत में, जहां नस नस में वामपंथ था, उस बंगाल में वामपंथी सरकार को उखाड़ फेंकने में mamata banerjee ने कामयाबी हासिल की। तकरीबन 12-13 सालों से दोनों एक साथ मुख्यमंत्री हैं, चाहे मनमोहन सिंह का दौर हो चाहे नरेंद्र मोदी का दौर हो, 2011 से दोनों मुख्यमंत्री हैं। nitish kumar तो 6 साल पहले से हैं। और इन दोनों मुख्यमंत्रियों की राष्ट्रीय महत्वाकांक्षा भी जग जाहिर है। हर मुख्यमंत्री की राष्ट्रीय महत्वाकांक्षा होती है, ऐसा नहीं है कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री की ही राष्ट्रीय महत्वाकांक्षा होती है। गुजरात के मुख्यमंत्री की भी राष्ट्रीय महत्वाकांक्षा थी। आप सबने देखा भारतीय जनता पार्टी ने लाल कृष्ण आडवाणी से लेकर नरेंद्र मोदी का सफर कैसे तय किया। गुजरात के मुख्यमंत्री की राष्ट्रीय महत्वाकांक्षा की चर्चा जब होती है तो महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री शरद पवार की भी रही। शिवराज सिंह चौहान के बारे में तो लाल कृष्ण आडवाणी ने खुलकर उनके समर्थन में बयान दिया। जब 2013-14 के दौर में भारतीय जनता पार्टी के अंदर भावी नेतृत्व का सवाल था, कहा जा रहा था कि पुरानी पीढ़ी की जगह नई पीढ़ी के किस नेता के हाथ में कमान सौंपी जाए, तो लाल कृष्ण आडवाणी ने खुलकर बैटिंग की थी शिवराज सिंह चौहान के पक्ष में, और वो बैटिंग नरेंद्र भाई कभी भूलते नहीं। नरेंद्र भाई को मौका मिला, और मौका कब मिला? मौका मिला 2023 के दिसंबर में, एक महीने पहले, और वो मौका शिवराज सिंह चौहान पर भारी पड़ा। nitish kumar और mamata banerjee के साथ जो परिस्थितियां हैं, एक तरफ रेल भवन और इन दोनों विवादों के बीच में एक बड़ा विवाद तब हुआ जिसमें nitish kumar mamata banerjee एकदम आमने सामने आ गए। यहां तक कि ममता और सीपीएम भी कई मुद्दों पर एक हो गए, लेकिन सीपीएम ने मुद्दा नहीं बनाया, mamata banerjee एक्सपोज होकर सामने आ गई थी। वो मामला था 2001 में, जो उन्नीस सौ छियानवे के रेल बजट में छह नए रेलवे जोन की बात की थी रामविलास पासवान ने। उन छह नए रेलवे जोन में एक जोन बिहार के हाजीपुर में बनना था, पूर्व मध्य रेलवे, और उसके लिए डिवीजन तय करने और जोन को पूर्ण रूप से आकार देने की बात आई तो बिहार में nitish kumar जब रेल मंत्री थे केंद्र में, तो धनबाद डिवीजन को लेकर के mamata banerjee और nitish kumar आमने सामने आ गए थे। धनबाद डिवीजन पूर्व रेलवे कोलकाता का हिस्सा था और mamata banerjee चाहती थी कि धनबाद डिवीजन पूर्व रेलवे कोलकाता का ही हिस्सा रहे। धनबाद डिवीजन को लेकर इतनी मारामारी क्यों? nitish kumar चाहते थे कि नए बनने वाले हाजीपुर जोन यानी पूर्व मध्य रेलवे में धनबाद डिवीजन आ जाए। mamata banerjee चाहती थी कि पूर्व मध्य रेल में ना जाकर धनबाद डिवीजन पूर्व रेलवे कोलकाता में रहे। दरअसल धनबाद डिवीजन इस देश में माल ढुलाई से सबसे ज्यादा कमाई करने वाला डिवीजन है। रेलवे के लिए कहा जाता है कि दोनों हाथों में लड्डू है धनबाद डिवीजन में। सिंगरौली से लेकर धनबाद तक का पूरा कोयलांचल का बेल्ट और उस इलाके की रेलवे लाइनें धनबाद डिवीजन के अधीन आती है।
सोचिए, कोयले की ढुलाई, खनिज पदार्थों की ढुलाई, माल ढुलाई का जो बहुत बड़ा हिस्सा रेलवे के पास पैसा जाता है, वो उसी से जाता है। तो धनबाद डिवीजन की कमाई भारतीय रेलवे के यदि आप किसी अधिकारी से पूछेंगे तो बता देंगे कि भारतीय रेल के लगभग सत्तर डिवीजन है अभी। उन सत्तर डिवीजन में यात्री सेवाओं से नई दिल्ली डिवीजन दिल्ली डिवीजन की कमाई और माल ढुलाई से धनबाद डिवीजन की कमाई, ये दोनों एक नंबर पर आते हैं। एक यात्री के मामले में, दूसरा माल ढुलाई में। और माल ढुलाई का पैसा यात्री परिवहन से कई गुना ज्यादा होता है। तो उस पैसे को कहीं ना कहीं कलकत्ता डिवीजन अपने डिविडेंड में दिखाए, अपने लाभांश में दिखाए, जो बंगाल में अवस्थित है। ये लड़ाई mamata banerjee और nitish kumar में खुलकर सामने आ गई और अंततः जीत nitish kumar की हुई। धनबाद डिवीजन पूर्व मध्य रेलवे का हिस्सा बना, आज भी पूर्व मध्य रेलवे का हिस्सा है। तो एक नहीं है और सिर्फ अभी का विवाद नहीं है mamata banerjee और nitish kumar का विवाद। रेलवे से शुरू हुआ विवाद संयोजक और प्रधानमंत्री पद तक आता हुआ दिख रहा है, तो उसके, उसका आधार यूं ही नहीं है। ये अलग बात है कि mamata banerjee की लालू यादव से भी अदावत रही और वो क्लिप भी आपने देखी होगी कि रेल नहीं मांगा तो नहीं मिलेगा, लेकिन बावजूद इसके mamata banerjee और लालू यादव के संबंध समय के साथ ठीक हो गए, राजनीतिक तौर पर ठीक हो गए, ये भी कह सकते हैं, क्योंकि लालू यादव के पांच साल के रेलवे बजट पर mamata banerjee ने ही श्वेत पत्र लाया था और उस रेलवे बजट को अकाउंट सेक्शन की कलाकारी के सिवा और कुछ करार नहीं दिया था। लेकिन सियासत है, सियासत में दोस्ती भी परमानेंट नहीं होती, दुश्मनी भी परमानेंट नहीं होती। हाँ, निजी रिश्ते और मधुर रिश्ते परमानेंट जरूर होते हैं। nitish kumar और mamata banerjee के बीच निजी रिश्ते कितने मधुर हैं, इस बात को लेकर वही दोनों जानते होंगे या उन दोनों के करीबी पत्रकार जानते होंगे। लेकिन राजनीतिक रिश्ते जब प्रतिद्वंदिता में बदलते हैं तो वही दिखाई देता है जो आज इंडिया गठबंधन के सामने दिखाई दे रहा है। और ये प्रतिद्वंदिता यदि स्वस्थ प्रतिद्वंदिता के रूप में सामने आई तो बिहार की 40 और बंगाल की 42, इन 82 लोकसभा सीटों में भारतीय जनता पार्टी का खाता भी नहीं खुलेगा। लेकिन ये स्वस्थ प्रतियोगिता की जगह, एक हेल्दी कंपटीशन की जगह अनहेल्दी कंपटीशन के रूप में यदि सामने आया तो भारतीय जनता पार्टी को यहां से एक लूप होल भी मिल सकता है। देखिए कौन से कंपटीशन के रूप में सामने आता है, हमें उसका इंतजार रहेगा। फिलहाल के लिए इतना ही, नमस्कार।